नमस्कार। इस वीडियो में दो छोटी छोटी विज्ञापन की जानकारी लेकर मैं आया हूँ, जो मंत्रालय छत्तीसगढ़ शासन की ओर से जारी की गई है। ये जो विज्ञापन है, वो जारी हो रही है छत्तीसगढ़ शासन, सामान्य प्रशासन विभाग, मंत्रालय, महानदी भवन, नवा रायपुर अटल नगर की ओर से। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे 29 दस 2021 यानी 29 अक्टूबर की डेट पर ये विज्ञापन के लिए आदेश किया गया है आयुक्त जनसंपर्क विभाग को छत्तीसगढ़ मंत्रालय में सीधी भर्ती के रिक्त पदों पर भर्ती के संबंध में। उसमें कहा गया है कि रिक्त सहायक ग्रेड तीन स्टेनोटाइपिस्ट शीघ्र लेखक यानी हिंदी और अंग्रेजी के पदों की पूर्ति के लिए व्यापम, जो कि छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल के नाम से जानी जाती है, उसके माध्यम से ये रिक्तियों की भर्ती की जानी है। दो छोटे छोटे विज्ञापन इसके लिए जारी करना है 29 दस 2021 की डेट पर। इसकी प्रति आपको उपलब्ध कराई जा रही है और आप इसको समाचार पत्र में प्रकाशित करें। ये आयुक्त जनसंपर्क विभाग को मंत्रालय लिख रहा है। अब ये विज्ञापन कौन कौन से हैं ये हम देखते हैं आगे आने वाले पीडीएफ में। ये आपको सलाहकार और राज्य सूचना आयोग और संयुक्त सचिव को ये पत्र जारी किया गया प्रतिलिपि। ये अधिकारियों के हस्ताक्षर आप देख सकते हैं और ये पहला विज्ञापन है। पहला जो विज्ञापन है वो है स्टेनोटाइपिस्ट और शीघ्र लेखक। ये तृतीय श्रेणी के पद हैं, शीघ्र लेखक और स्टेनोटाइपिस्ट के हैं। हिंदी और अंग्रेजी दोनों हैं शीघ्र लेखक में और स्टेनोटाइपिस्ट हैं। इनके लिए जो परीक्षा है वो 26 दिसंबर 2021 को होनी है। 26 दिसंबर 2021 को इसकी परीक्षा होगी और इसमें जो पद हैं वो 30 पद हैं, जिसमें 28 सीधी भर्ती के हैं और दो बैकलॉग के पोस्ट हैं। इसमें अनारक्षित कैटेगरी में 14 हैं, जिसमें मुक्त 9, महिला 4 और भूतपूर्व सैनिक का एक पद है। लेवल फोर का इसमें आपको पे स्केल मिलता है। एससी यानी कि अनुसूचित जाति के तीन पद हैं और तीनों ही मुक्त पद हैं। ये अनुसूचित जनजाति के नौ पद हैं, जिसमें से छः मुक्त हैं। और सीएफ मतलब ये है कि कैरी फॉरवर्ड कर रहा है, पुराना कोई वो है पद है उसको कैरी फॉरवर्ड कर रहा है। इसके अलावा दो पद महिलाओं का है। अन्य पिछड़ा वर्ग क्रीमी लेयर को छोड़कर चार पद हैं, जिसमें से तीन तीन और धन एक है, एक कैरी फॉरवर्डेड है और तीन जो है वो नए पद हैं। अब बात कर लें कि इसमें हमको किस किस तरह की शैक्षणिक योग्यताओं की आवश्यकता होगी। तो इसमें पहले तो ये दिया गया किसी मान्यता प्राप्त मंडल से दस धन दो परीक्षा उत्तीर्ण यानी कि बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए।
दूसरा ये कहता है कि पुराना अगर हायर सेकेंडरी है तो स्नातक की प्रथम वर्ष की परीक्षा भी उसको उत्तीर्ण होनी चाहिए। मतलब ग्यारहवीं अगर जो लोग पास हैं कोई पुराने तो उनके साथ उनको फ़र्स्ट ईयर यानी कि प्रथम वर्ष आपका हाई स्कूल कॉलेज का भी पास हुआ होना चाहिए। फिर शीघ्र हिंदी शीघ्र लेखन में साठ शब्द प्रति मिनट की गति होनी चाहिए और मान्यता प्राप्त संस्था से डाटा एंट्री ऑपरेटर या प्रोग्रामिंग में एक वर्षीय डिप्लोमा प्रमाण पत्र तथा डाटा एंट्री का पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति से होना चाहिए। ये योग्यता है आपके पद स्टेनोटाइपिस्ट के लिए और आपको जो शीघ्र लेखन में जो स्पीड चाहिए वो भी मैंने बता दी। तो इस तरह से कुल तीस पदों का ये विज्ञापन है जो आपको दिख रहा होगा। कैरी फॉरवर्ड का मैंने आपको मीनिंग समझा ही दिया है, यहाँ लास्ट पे दिया हुआ है उसका एब्रीवेशन। तो ये हो गया पहला विज्ञापन। अब दूसरे विज्ञापन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा विज्ञापन जो है इसी के साथ जुड़ता है, वो शीघ्र लेखक का है। शीघ्र लेखक में 11 पद हैं और इसमें अनारक्षित के छह, अनुसूचित जाति का एक, अनुसूचित जनजाति का तीन और अन्य पिछड़ा वर्ग का एक है। ये लेवल सेवन का मैट्रिक्स का पे देता है, एल सेवन मैट्रिक्स है इसमें, और इसमें भी योग्यताएँ उसी तरह से हैं जैसे पिछले विज्ञापन में दी गई थी। या तो आप बारहवीं पास हो हायर सेकेंडरी सिस्टम से, या पुराने सिस्टम पे हैं तो आपको फर्स्ट ईयर भी पास होना चाहिए। इसके अलावा मान्यता प्राप्त संस्था से शीघ्र लेखन मुद्रा लेखन का एक प्रमाण पत्र परीक्षा होती है, जो उसकी परीक्षा का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। सौ शब्द सौ शब्द प्रति मिनट की गति होनी चाहिए आपकी, और डाटा एंट्री का आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए। ये था शीघ्र लेखक हिंदी का। शीघ्र लेखक अंग्रेजी के लिए दो पद हैं। ये जो दो पद हैं वो ऐसे हैं कि आपको एक पद अनारक्षित मिल रहा है और एक पद अनुसूचित जनजाति का है। योग्यताएँ उसी तरह हैं, इसमें भी लेवल लेवल सेवन का आपको पेमेंट मिल रहा है। मान्यता प्राप्त मंडल से आपको बारहवीं पास होना चाहिए। पुराना हायर सेकेंडरी अगर आप हैं तो आपको फर्स्ट ईयर पास होना चाहिए। साथ ही मान्यता प्राप्त मंडल या संस्था से शीघ्र लेखन मुद्रा लेखन परिषद के द्वारा सौ शब्द प्रति मिनट की गति से शीघ्र लेखन की क्षमता होनी चाहिए और डिप्लोमा कंप्यूटर का आपके पास होना चाहिए। ये आपको पहले विज्ञापन के दो छोटे-छोटे जो खंड थे वो मैंने आपको बता दिए। आगे बढ़ते हैं, एक और विज्ञापन है और इस विज्ञापन में आगे यह स्पष्ट भी करता है कि विस्तृत विज्ञापन, परीक्षा पाठ्यक्रम तथा परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन की तिथि, परीक्षा शुल्क भुगतान की विधि एवं अन्य जानकारी व्यापम के वेबसाइट पर देखी जा सकती है। तो व्यापम का वेबसाइट आप सबको पता ही है, अगर नहीं पता है तो मैंने आपको दिखा दिया है। C G Vyapam C G state dot G O V dot in पर आप इस पर जा कर के देख सकते हैं।
आगे चलते हैं और एक और जो विज्ञापन है जो बड़े संख्या में पद आपको दे रहा है वो है कार्यालय सहायक का। कार्यालय सहायक के तिरसठ पद हैं, उनसठ पद सीधी भर्ती के हैं, चार पद बैकलॉग के हैं और एल फोर का मैट्रिक्स देता है, ये लेवल फोर का है। मान्यता प्राप्त संस्था से, मंडल से आपको बारहवीं पास होना चाहिए या फिर अगर पुराना ग्यारहवीं है तो उसके साथ फर्स्ट ईयर पास होना चाहिए। डाटा एंट्री का एक साल का डिप्लोमा होना चाहिए। हिंदी कंप्यूटर टाइपिंग में पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति होनी चाहिए। इतनी चीज़ें आपकी शैक्षणिक योग्यता की हैं। अनारक्षित श्रेणी में इसमें 26 पद हैं, अनुसूचित जाति के सात, अनुसूचित जनजाति की इक्कीस और ओबीसी के नाइन। मूल बात वही है, कुल मिलाकर के आपको बारहवीं पास होना चाहिए। अगर पुराना कोई ग्यारहवीं है तो उसको फर्स्ट ईयर भी साथ में पास होना चाहिए। कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए और आपके पास डाटा एंट्री का एक सर्टिफिकेट होना चाहिए। सारी जानकारी एक जैसी है लगभग लगभग, और इसमें भी वही बात कही गई है कि विस्तृत जानकारी जो है आप वेबसाइट पे जाकर के देख सकते हैं। पूरा पाठ्यक्रम जो है वो आपको मिल जाएगा, आवेदन की विधि मिल जाएगी और परीक्षा शुल्क के भुगतान करने का तरीका भी मिल जाएगा। तो आप अगर इस विज्ञापन में रुचि रखते हैं या आपको लगता है कि ये विज्ञापन आपके काम का है तो आप जाकर के वेबसाइट विजिट कर लीजिएगा व्यापम का, और उसमें आपको वो जानकारियाँ मिल जाएंगी जिस पे आपको फॉलोअप लेना है। मतलब जहाँ पर आपको आवेदन करने का तरीका मिलेगा, ऑनलाइन आवेदन करना है, और पाठ्यक्रम मिल जाएगा जो सिलेबस आपको तैयार करना है। आप शुल्क कैसे अदा करेंगे उसकी विधि मिल जाएगी, आप शुल्क अदा कर पाएंगे। और इस तरह से आपको कंप्लीट हो जाने के बाद, पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद 26 तारीख को जो परीक्षा का डेट दिया गया है, आपको एक बार मैं और कंफर्म कर दूं, परीक्षा की जो तिथि है वो उसमें 26 थी और इसमें 19 है। सहायक ग्रेड तीन का जो परीक्षा है वो 19 दिसंबर को होगा और पिछला जो मैंने आपको बताया था वो 26 को, 26 दिसंबर को होगा। एक बार डेट्स फिर से हम देख लेते हैं ताकि कोई हमसे भूल ना हो। 26 दिसंबर इसके लिए डेट बताई गई है टाइपिस्ट, स्टेनोटाइपिस्ट और शीघ्र लेखक के लिए। और एक बार फिर से मैं आपको दिखा दूं, जो सहायक ग्रेड तीन का है उसके लिए 19 दिसंबर है। मतलब लगातार दो संडे आएंगे, सात दिन का अंतर है दोनों परीक्षाओं में। तो ये आपका तरीका हो जाएगा। तो ये थी जानकारी, छोटी-छोटी जानकारियाँ थी मगर आपके काम की हो सकती हैं व्यापम, सीजी व्यापम की ओर से कुछ विज्ञापन के बारे में। मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप अपना ख्याल रखिए, साथ में उनका ख्याल रखिए जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, हैप्पी दिवाली।